चंद्वा थाना शेत्र के हेसा जरिया जंगल से टी एस पीसी के सब जोनल कमांडर जगधारी गंचु उर्फ जालंधर को पुलिस ने गिरफतार किया है जोनल कमांडर गिरेंदर गंचु उर्फ गिरेंदर जी को बुधवार को पुलिस ने अदालत में पेश किया जहां से उसे न्याएक हिरासत में 14 दिन के लिए जेल भेज दिया गया पुलिस अधिशक संजीव कुमार ने समवादाताओं को बताया कि टी-एस पी-सी उगरवादी कमांडर को मंगलवार को तब हिरासत में लिया गया जब वहे 12 गांस्तित वीना लाज में ठहरा हुआ था पुलिस अधिशक ने बताया कि सोयमभू जौनल कमांडर बिहार के औरंगाबाद से अपना इलाज करा कर यहां लाज में ठहरा हुआ था उन्होंने बताया कि इसकी गुप्त सूचना पुलिस को मिल गई और उसे विशेश पुलिस बल दुआरा चापा मारी करके गिरफतार कर लिया गया उन्होंने बताया कि गरेंदर चत्रा और पलामू जिले में पुलिस दुआरा वान चित था इस कटर उगरवादी पर आठ नकसली मामले लंबित है पुलिस को उसकी चार वर्षों से तलाश थी आपको बताते कि गरफतार उगरवादी को निशान देही पर सेमी आटोमेटिक फैक्टरी मेड दो राइफल एक देसी बंदूक दो सो बासट जिन्दाकार दूस तीन मुबाइल वा दो एम्यूनेशन पाउच बरामत किया है इस वीडियो में इतना ही मैं कोमल पंजाब के इसरी दिल्ली से अगर आपको हमारी एक खबर चानकारी पूर्ण लगे तो हमारी फेस्बुक पेच पंजाबके इसरी.com को लाइक करें और अगर आप हमारी ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को इस वीडियो खाली एकतरी कि ठात छूर्णी और आपको में तो हमारी ये वीडिया द वाज़ गरी आपको मारे लगे खा देऊने हन। कि लगेच झाली एक दो हमारी खानकारी हमारी जिल्से खाल»